Hi everyone, first of all good morning to all of you. So welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Gandhi_IRWIN_PACT और Round Table Conference के most important one liner questions. इससे पहले अगर हम बात करें तो 9 वीडियोस मैंने अपने इस यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर दिए हैं। बताना चाहूँगा आपको 1885 से लेकर 1947 तक जितने भी इंपॉर्टेंट, अ, इसमें मूवमेंट्स रहेंगी और जितने भी इंपॉर्टेंट इसमें, अ, अगर सत्याग्रह की बात करें या गांधी जी के द्वारा जितने भी इंपॉर्टेंट हमारे मॉडर्न हिस्ट्री के रिलेटेड रहेंगे उन सभी को हम कवर करते जाएंगे 1947 तक। तो आज का जो टॉपिक रहेगा Gandhi_IRWIN_PACT और Round Table Conference, अ, के रिलेटेड, जहां पे हम इसका जो वीडियो रहेगा ये रहेगा वन, अ, वन लाइनर क्वेश्चंस के रिलेटेड। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो। आज का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट रहेगा, when was Gandhi_IRWIN_PACT signed. Gandhi_IRWIN_PACT जो है कब साइन किया गया था? ये ऑप्शंस, अ, ये आपका वन लाइनर क्वेश्चन रहेगा, आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर बता सकते हैं। सो आंसर रहेगा जहाँ पे फिफ्थ मार्च 1931। ठीक है, तो फिफ्थ मार्च 1931 को Gandhi_IRWIN_PACT जो है उसको साइन किया गया। Second question, which movement was withdrawn after the Gandhi_IRWIN_PACT। अब Gandhi_IRWIN_PACT के बाद क्या होता है, किस मूवमेंट को विड्रॉल किया जाता है या विड्रॉन किया जाता है? ठीक है, तो उस मूवमेंट का नाम था सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को विड्रॉल किया जाता है after Gandhi_IRWIN_PACT। Next question की बात करें, in which Round Table Conference did the Congress participated. अब कौन सी Round Table Conference में कांग्रेस ने पार्टिसिपेट किया था? सो आंसर क्या रहेगा, यहाँ पे आंसर रहेगा friends second Round Table Conference. Second जो Round Table Conference हुई थी वहां पे कांग्रेस ने पार्टिसिपेट किया था। नेक्स्ट बात करें, महात्मा गांधी जी ने पार्टिसिपेट किया था सेकंड Round Table Conference में from Bombay to London in the ship name, जहां पे शिप का नाम था S S Rajputana, and stayed at Kingsley Hall. Kingsley Hall कहाँ पे है जी आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो जहाँ पे, अ, गांधी जी ने स्टे किया था। ठीक है, उसके बाद कुछ और क्वेश्चंस की बात करें तो जहाँ पे बताना चाहूँगा who was the representative of Indian National Congress in second Round Table Conference. तो कौन रिप्रेजेंटेटिव, अ, रिप्रेजेंटेटिव था आईएनसी का सेकंड Round Table Conference में? सो आंसर रहेगा आपका महात्मा गांधी। ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, which Indian leader participated in the first Round Table Conference. कौन से लीडर थे जिन्होंने फर्स्ट Round Table Conference में पार्टिसिपेट किया था? सो आंसर क्या बनेगा, Maulana Mohammad Ali. Maulana Mohammad Ali was the first leader, uh, who participated in the, uh, sec, uh, participated in the Round Table Conference. ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये सारे के सारे क्वेश्चन जितने भी हम कर रहे हैं, बहुत बार एग्जाम जो एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन जो है रिपीट हो चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, Who was the representative of Indian Christian in the round table conference? तो Round Table Conference में कौन रिप्रेजेंटेटिव था इंडियन क्रिश्चियंस का, जहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है। सो आंसर बनेगा आपका K T Paul. K T Paul is the right answer. Next question की बात करें तो नेक्स्ट मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा विंस्टन चर्चिल कॉल्ड महात्मा गांधी, इन्होंने महात्मा गांधी जी को क्या बोला था? उन्होंने बोला बोला था half naked fakir in the second round table conference, ठीक है। तो इस टाइप की अगर कोटेशन एग्जाम में आती है तो आपको विंस्टन चर्चिल को टिक करना है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, अब यहाँ पे देख सकते हैं जो Gandhi Irwin Pact और Round Table Conference के रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये कॉन्फ्रेंसेस देख सकते हैं आप और ये इनके ईयर देख सकते हैं। फर्स्ट Round Table Conference कब हुई थी? ट्वेल्थ नवंबर 1930 से लेके नाइनटीन जनवरी 1931, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बताना चाहूँगा सेकेंडली जो सेकंड Round Table Conference हुई थी ये कब हुई थी? ये हुई थी सेवन सितंबर 1931, उसके बाद फर्स्ट दिसंबर 1931, ठीक है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और थर्ड Round Table Conference होती है सेवनटीन्थ नवंबर 1932 और उसके बाद अगर बात करें 24 दिसंबर 1932, तो ये तीन इंपॉर्टेंट है आपके लिए, फर्स्ट राउंड, सेकंड राउंड और थर्ड Round Table Conference. इस टाइप के एग्जाम जो है क्वेश्चन पूछ, एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन है why did the second round table conference failed? अब इसके पीछे क्या रीजन थे, क्यों सेकंड Round Table Conference जो थी वो फेल हुई थी? सो आंसर रहेगा आपका ऑन कम्युनल रिप्रेजेंटेशन की वजह से, ठीक है। ऑन कम्युनल रिप्रेजेंटेशन की वजह से सेकंड Round Table Conference जो थी वो फेल हो गई थी। उसके बाद बात करेंगे क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, जो आपका क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, who propose the resolution on fundamental right and national economic programme in Karachi session on 1931। तो किसने प्रपोज किया था रेजोल्यूशन ऑन फंडामेंटल राइट्स के रिलेटेड और national economic programme Karachi session हुआ था जो 1931 को। सो आंसर क्या रहेगा? जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू हमारे देश के पहले प्राइम मिनिस्टर थे। Next question, which Indian participated in all the three round table conference? ये एग्जाम में क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है। ऐसे कौन से इंडियन थे जिन्होंने तीनों Round Table Conference में पार्टिसिपेट किया था? सो आंसर क्या बनेगा? B R Ambedkar. B R Ambedkar जो थे ऐसे इंडियन थे, फर्स्ट ऐसे इंडियन थे जिन्होंने सभी थ्री Round Table Conference में पार्टिसिपेट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, who called Gandhi and Irwin as two Mahatmas? अब गांधी और इरविन को दोनों को किसने महात्मा कहा था? सो आंसर क्या रहेगा? सरोजनी नायडू। सरोजनी नायडू, नायडू जी ने गांधी जी और इरविन को कहा था कि ये एज टू महात्मास। अब बात करेंगे तेज बहादुर सप्रू। तेज बहादुर सप्रू जो थे उन्होंने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया in the signing of the GANDHI_IRWIN_PACT। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तेज बहादुर सप्रू के द्वारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया गया, ठीक है, GANDHI_IRWIN_PACT को साइन करवाने में। तो फ्रेंड्स ये थे आज के शॉर्ट से क्वेश्चन वन लाइनर्स जो आपके लिए GANDHI_IRWIN_PACT और Round Table Conference के रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। ये था आज का हमारा वीडियो। कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स पर जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। Thank you friends, good bye and take care.